दोस्तों, यह कार्ड फ्रेम मैजिक, इस मैजिक में कोई भी स्टोरी बना करके मैजिशियन इसे परफॉर्म किया करते हैं। जैसे कि पहले दिखाते हैं कि ये खाली है और इसे यहाँ पर डालते हैं और डालने के बाद फिर यहाँ से निकालते हैं और बोलते हैं कि इसमें जो ताश का पत्ती था वो यहाँ पर चली गई है, लेकिन दर्शक बोलता है कि नहीं यहाँ पर ये तो है ही। मैजिशियन क्या करता है कि इसे ऐसे पकड़ता है और फिर इसे इस तरह से हाथों में ले करके और फिर यहाँ से यहाँ पर उसे फेंक देता है और फिर दिखाता है कि यहाँ पर ये कार्ड चलाया है वापस। तो दोस्तों इसका ट्रिक क्या है? इसका ट्रिक यह है कि यहाँ से ये जो कार्ड है ये कटिंग किया हुआ एक कार्ड ऑलरेडी इस फ्रेम में सेट है, जो कि ऐसे घुमाने पर नीचे चला जाता है और इस तरह से घुमाने पर यह शो होने लगता है कि इसके अंदर कार्ड है। तो इस कार्ड को यहाँ पर क्या करते हैं कि इस तरह से सेट कर देते हैं। यहाँ पर एक पार्ट है जो कि खाली है, इसी पार्ट के अंदर इसे यहाँ पर डाल देंगे और यहाँ पर डाल देने के बाद हमें जो भी पार्ट यहाँ पर खाली लगेगा उस पार्ट को आगे की तरफ करके और इसमें यहाँ पर डालते हैं और बोलते हैं कि इसके अंदर वह कार्ड चला गया है। जब बाहर निकालते हैं तो ये कार्ड इसी में रहता है, लेकिन यहाँ पर ऑलरेडी एक कार्ड जो इसके अंदर हम डाले थे वह इसके अंदर चला गया था। यहाँ से जो कार्ड इसमें डालें वो ऑलरेडी इसके अंदर जब भी ये डालते हैं तो चला जाता है इस तरह से। और यहाँ पर जो सेकेंड इसमें पहले से सेट कार्ड है, ये वाला कार्ड, वह कार्ड इसके अंदर से बाहर निकल करके चला आता है। तो यह कार्ड इसके अंदर चला गया, यह बाहर चला आया। तो यहाँ से फिर इसे इस तरह से हाथ में लिए और हाथ में लेने के बाद यहाँ फेंकते हैं और यह कार्ड यहाँ पर चला आता है। तो यही इसका ट्रिक है। दोस्तों यह है रेनबो चिप्स, यानी कि दो चिप्स आपको मिलेगा और इस चिप्स को आप क्या करते हैं कि पकड़ करके आपस में इसे यहाँ पर घिसते हैं कोई भी स्टोरी बना करके, और जैसे ही घिसते हैं तो यह रंग बदल जाता है। और यहाँ पर पीछे नहीं घिसे हैं इसीलिए यहाँ पर ये रंग नहीं बदला है। तो यहाँ पर इसे लेकर के घिसेंगे और आगे और पीछे दोनों तरफ से रंग बदल जाएगा। ऐसा करने के बाद सामने जो भी ऑडियंस रहेगा उसे आप इसे दे दीजिएगा। यह लेकर के ऑडियंस जैसे ही घिसेगा तो रंग नहीं बदलेगा, क्योंकि आप पहले ही इसका रंग बदल चुके हैं। तो इसको कैसे सेट करना है वो देख लीजिए। आपको इसके अंदर से मिल जाएगा की, इस की को बाहर खींचना है इस तरह से। इस की से इसमें मैग्नेट लगा हुआ है, ये मैग्नेट है और इस मैग्नेट की मदद से इसे भी बाहर खींच लेंगे। अब देखिए यहाँ पर ऑलरेडी आगे और पीछे ब्लैक हो गया है और यहाँ पर जो ब्लैक कलर पीछे से दिख रहा है इसके ऊपर से है कलर, तो इसे यहाँ पर बैक करके लगा देंगे और इसे फिर यहाँ से इस तरफ बैक करके लगा देंगे। अब ऐसा देखने में लग रहा है कि दोनों ब्लैक है, लेकिन ऐसा है नहीं। यहाँ पर ला करके जैसे ही इसे घिसेंगे तो देखिए यहाँ पर लाने के बाद यह इसमें चिपक जाता है। तो यहाँ पर ठीक से ये चिपका नहीं है, इसीलिए इसे यहाँ पर लाने के बाद इस तरह से घिसते हैं ताकि जो भी इधर उधर पार्ट हो वो दिखाई नहीं दे और आसानी से इसमें मिल जाए। और फिर यहाँ पर ला करके इसे ऐसे घिसेंगे। यहाँ देखिए ये भी अच्छा से नहीं लगा है क्योंकि घिसे नहीं अभी तक, तो इसीलिए घिसा जाता है ताकि अच्छा से ये इसमें चिपक जाए। लेकिन सामने वाले दर्शक को लगता है कि ये घिसता है इसीलिए यहाँ पर रंग बदलता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक काला रंग का गोटी है, बिल्कुल बड़ा सा। इसे यहाँ पर कैप से बंद कर देते हैं और यहाँ पर एक हम मैजिक करते हैं और देखिए यहाँ वो बड़ा जो गोटी था वो गायब होकर के छोटा-छोटा चला आया है। तो यहाँ पर इसका क्या ट्रिक है वो देखिए, यहाँ पर ये जो बड़ा गोटी है इसमें मैग्नेट लगा है और ये जो कवर है इसमें भी मैग्नेट लगा हुआ है। तो यहाँ से इस गोटी को डालते हैं, सभी गोटी को ऊपर नीचे डाल देते हैं। तो यहाँ पर सभी गोटी को डाल दी है। गोटी को डाल देने के बाद यहाँ से इसे लगा देते हैं, रख देते हैं इस डब्बे में और डब्बे में रख देने के बाद इस कवर से इसे बंद करते हैं और बंद करने के बाद हल्का सा इसे टेढ़ा करते हैं तो ये जो बड़ा गोटी है वो मैग्नेट के कारण इसमें चिपक गया है और छोटा-छोटा गोटी इसमें दिखाई दे रहा है। तो कैप को खोल करके इस तरह से दिखाया जाता है, लेकिन यहाँ पर ही एक गोटी रहता है। तो इतना करने के बाद आप क्या करें कि सभी गोटी को इस डब्बे में वापस डाल करके और इस कैप को भी इसमें डाल करके आप वापस इस सामान को रख देते हैं। नेक्स्ट मैजिक है ऑटो फ्लावर का। यहाँ पर पहले दिखाते हैं कि इसमें कुछ है ही नहीं और फिर वापस इसे इस तरह से यहाँ पर बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद फिर इसमें मैजिक करते हैं और फिर उठाते हैं और यहाँ पर खूबसूरत सा फूल निकल करके चला आता है। तो इसका क्या रहस्य देखिए, इसमें होता यह है कि यहाँ से इसे हम एक के ऊपर एक फोल्ड करते जाएंगे। सभी को फोल्ड कर दिए। फोल्ड करने के बाद सबसे पहले जब आपको दिखाना है कि इस कार्ड में कुछ है ही नहीं तो आपको आगे वाला पार्ट को इस तरह से पकड़ना है। आगे वाले को, आगे को इस तरह से पकड़िएगा, यहाँ पर कुछ नहीं आएगा। जब भी फोल्ड करना है तो ए वाला जो नीचे वाला पार्ट है इसे इस तरह फोल्ड कीजिए और ऐसे फोल्ड कर देने के बाद यहाँ पर इसे घुमाइए। तो यानी जो पार्ट नीचे की तरफ आगे की ओर है वही ऊपर वाला भी आगे की ओर है। तो फर्स्ट टाइम आगे से पकड़ के दिखाना है तो कुछ नहीं आएगा और सेकेंड टाइम इसके ठीक पीछे से पकड़ करके आपको दिखाना है। यहाँ आगे से पकड़ के दिखाए कुछ नहीं निकला और इसके बाद जैसे ही मैजिक करेंगे पीछे से पकड़ करके इसे दिखाएंगे, यहाँ पर फूल आ जाएगा। दोस्तों इस मैजिक का नाम है ऑटो नट रिलीज। यहाँ से ये हरा कलर है, ये पीला कलर है, ये लाल कलर है। तो इस तरह से आप दिखाएंगे कि जो भी आपके सामने ऑडियंस होगा, जैसे कि यहाँ पर मनीष जी है, मनीष जी आप यहाँ पर आ जाइए, यहाँ देख लीजिए सभी नट कसा हुआ है कि नहीं?
कसा हुआ है।
कसा हुआ है।
तो इसे हम यहाँ पर साइड में रख देंगे और यहाँ जो कार्ड है इसे आप मिक्स कर दीजिए और मिक्स करके आप वापस यहाँ नीचे रख दीजिए। तो यहाँ पर क्या होगा कि जो भी ऑडियंस होगा वो इसे इस तरह से मिक्स कर देगा और मिक्स करने के बाद यहाँ पर इसे लगा देगा और लगाने के बाद कहीं भी उंगली डालने के लिए बोलेंगे। जैसे कि हम यहाँ पर मनीष जी को बोल रहे हैं कि मनीष जी आप कहीं पे उंगली डालिए, ये कौन सा कलर है आपको पता है?
नहीं पता है।
नहीं पता है, ओके। लेकिन हम यहाँ पर एक मशीन है, इसकी मदद से हम पता लगाएंगे। यहाँ पर देख लीजिए तीनों नट लगा हुआ है इसका, लेकिन यहाँ पर ये जैसे ही घुमाएंगे आपका एक कार्ड रीड करेगा।
लगा हुआ है।
आपको पता है क्या ये कौन सा कार्ड है?
नहीं पता है।
नहीं पता है, लेकिन ये जो मेरा मशीन है ये पता करेगा। यहाँ से हम इसे रीड करवा रहे हैं कि कहाँ पर कौन सा कार्ड है और ये रीड कर चुका है। तो यहाँ देखिए ये हरा है, सॉरी पीला है, ये खुला नहीं है, ये हरा है, ये भी खुला नहीं है, यहाँ पर खुला है लाल। तो हो सकता है शायद ये लाल कलर ही है। तो दोस्तों ये लाल कलर ही है, देख लीजिए रेड कलर का ही है, तो इसलिए रेड कलर यहाँ से खुला है। तो इसका क्या रहस्य वो देख लीजिए, थोड़ा सा आपको इसे समझना पड़ेगा बारीकी से और थोड़ा सा आपको याद करना होगा। यहाँ पर एक कोड है और सबसे ज़्यादा सस्पेंस जो होता है ऑडियंस का यह होता है कि ये नट ऑटोमेटिक खुला क्यों है, शायद इसमें कोई मशीन तो नहीं है। तो ऐसी बात नहीं है, इसमें कोई मशीन नहीं है। तो यहाँ से देखिए ये जो कार्ड है, इस कार्ड को यहाँ पर डाल दिए। डालने के बाद आप देखिए कि यहाँ पर आपको पहले पहचानना पड़ता है कि कार्ड कौन सा कौन कलर का है। तो आपको बैक साइड में यहाँ पर एक डॉट उजला कलर का मिलेगा तो यह लाल होगा, इसके पीछे दो डॉट मिलेगा तो पीला होगा। यहाँ पर एक डॉट है और एक यहाँ पर डॉट है उजला कलर का। आपको उजला आसानी से दिखाई दे देगा, आपके पास जो कार्ड गया है उसे आप देख लीजिए। और यहाँ पर तीन डॉट है तो ये हो गया हरा कलर का, तो एक लाल है, दो डॉट है यहाँ पर तो वो पीला है और तीन डॉट है तो वो हरा है। तो इस तरह से आप देख लीजिए, यहाँ पर ये हो गया हरा, यहाँ पर ये हो गया लाल, यहाँ पर ये हो गया हरा। तो इस तरह से आपको सबसे पहले कार्ड को पहचान लेना है कि कौन सा डॉट से कौन सा कलर आ रहा है। इसके बाद आपको सेकेंड ट्रिक की तरफ चलना है कि जैसे ही आप इसे दे देंगे किसी को मिक्स करने के लिए तो आप आसानी से आप पहचान सकते हैं कि कौन सा कार्ड कौन कलर का है। तो यहाँ पर इसे डाल दिए और डाल देने के बाद यहाँ पर उंगली डालेंगे हम, यहाँ पर एक बार और मिक्स कर देते हैं और मान लिया जाए कि यहाँ से इस कार्ड को हम डालें और सामने वाले ने यहाँ पर उंगली रखा, तो ये कौन सा कार्ड है वो आप पहले पहचान लेंगे, खुद आप पहचानेंगे, इसके बाद ही आप बता पाएंगे। तो देखिए यहाँ एक डॉट है और यहाँ एक डॉट है, यानी दो डॉट है, इसलिए यहाँ पर कार्ड होगा पीला।
तो ये पीला कार्ड है, देखिए पीला कार्ड है, लेकिन आपको ये पीला नट खोलना है। तो ये कैसे खोलेंगे? सबसे पहले आपको तो ऑडियंस को दे देना है कि देखिए यहाँ पर ये जो नट है ये आप चेक कर लीजिए कि कसा हुआ है कि नहीं, तो कसा हुआ चेक कर लेंगे। इसके बाद आप इस नट को यहाँ पर डाल देंगे। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो भी नट आपको खोलना है उसका ये जो बोल्ट है ये ऊपर की तरफ कर देना है आपको, और जो आपको नहीं खोलना है उसका मुंह नीचे की तरफ, यानी बोल्ट वाला पार्ट नीचे की तरफ। यहाँ पर ये हो गया सेट, यानी हमें अभी पीला खोलना है इसलिए पीला कलर का बोल्ट ऊपर की तरफ, तो यहाँ पर डाल करके और इसे हिलाना है। हिलाने से क्या होता है कि एक दूसरे में इसका घर्षण होता है, और जब भी घुमाना है तो इस कवर को, ढक्कन को पकड़ करके इस तरह से यहाँ घुमाना है। और इसके बाद जब आपको दिखाई दे देगा कि नहीं यहाँ जो हम खोलना चाह रहे हैं वह खुल गया है, तो आपको छोड़ देना है। बस थोड़ी ही देर में खुल जाता है। तो यहाँ पर खुल गया है आपका पीला, तो यह है पीला कार्ड। तो इस तरह से आप प्रैक्टिस कर लीजिए, इसमें कभी भी फेल नहीं होता है। आप हर बार इस गेम को सक्सेसफुली रूप से कर पाइएगा। बहुत ही बेहतरीन मैजिक है। तो यहाँ पर एक है अल्टीमेट कॉइन बैग। आपको यह मैजिक किस तरह से दिखाना है वो देखिए, एक कॉइन लेना है और इस बैग में डाल देना है। इस बैग में डालने के बाद इस कॉइन को आप लेते हैं और अपने हाथ में वापस ले लेते हैं। हाथ में वापस लेने के बाद फिर इसे यहाँ पर पकड़ लेते हैं। पकड़ने के बाद फिर यहाँ पर इसे डाल देते हैं। तो इस तरह से कई एक्ट के साथ आप इसे पूरा करते हैं। तो इसमें होता यह है कि यहाँ से जो कॉइन है यह बाहर चलाएगा। यहाँ पर एक पैकेट बना हुआ है, इस पैकेट से इस कॉइन को आपको बाहर कर लेना है। बाहर करने के बाद यहाँ पर जब भी आपको मैजिक दिखाना है या आप बराबर इसी में कॉइन को छोड़ करके भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर ऐसे पकड़ना है और इसमें डाल देना है, या आप सामने से भी इसे डाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर इसे डाल दिए। डाल देने के बाद आप क्या करते हैं कि कॉइन को यहाँ से अपने हाथ में पकड़ते हैं। तो जब भी आप इसे इस तरह से नीचे की ओर झुकाइएगा तो यह होगा क्या कि इसी के अंदर यह चला जाएगा। यहाँ पर देख लीजिए, इसी के अंदर चला गया। और यहाँ पर जिस पैकेट के माध्यम से, जिस होल के माध्यम से आप इसमें डाले थे वो यहाँ बंद हो जाता है। तो इसके वजह से ये बाहर नहीं हो पाता है कॉइन। और इस तरह से आप इसे पैकेट से निकाल लेंगे बाहर। यहाँ से देखिए, इसमें हाथ डालें और यहाँ पर आपको इसे बाहर निकाल लेना है। बाहर निकालने के बाद यहाँ पर आता नहीं है, लेकिन उस जो पैकेट इसमें बना हुआ है इसके अंदर, उसी पैकेट में चला जाता है। तो यहाँ इस पैकेट के अंदर चला गया हुआ है वो कॉइन, लेकिन हमें ऐसा एक्ट करना है कि मेरे हाथों में है और यहाँ से एक ही टाइम में यहाँ से छोड़ना है।
और यहाँ पर कॉइन आ जाएगा। इस तरह से कई एक्ट आप इस सिक्के की मदद से कर सकते हैं। तो दोस्तों इस ट्रिक में आप दिखाते हैं कि सबसे पहले यहाँ पर देखिए कुछ नहीं है और फिर इसमें जब मैजिक करते हैं तो इसमें 2000 के नोट चला आता है। तो इसका क्या रहस्य है, यहाँ पर जो इसमें कागज़ है वो दो तरह का कागज़ सेट होता है। इसमें एक कागज़ को हल्का सा काटा हुआ रहता है कैंची से और एक पार्ट यहाँ पर छोड़ दिया गया रहता है। तो यही वजह है कि जब भी आप कटे हुए पार्ट को पकड़ करके छोड़ेंगे तो होगा यह कि यहाँ पर कुछ नहीं दिखाई देगा। देखिए यहाँ से इसे हम पलट रहे हैं तो यहाँ पर कुछ नहीं आ रहा है और फिर इस तरह से कुछ यहाँ पर मैजिक किए और इसके बाद यहाँ पर नहीं, यहाँ पर उंगली ला करके आप इसे छोड़ेंगे तो इसमें 2000 का नोट बन करके आ जाता है। दोस्तों यहाँ पर होता क्या है कि आप एक सिगरेट लेते हैं और सिगरेट को क्या करते हैं कि इस ट्यूब के अंदर यहाँ पर डाल देते हैं और डाल देने के बाद इस कवर से इसे बंद कर देते हैं और सामने जो भी ऑडियंस होता है उसे आप दे देते हैं कि ये लीजिए सिगरेट पकड़िए और यहाँ पर हम माचिस जलाने जा रहे हैं। और आप यहाँ पर माचिस जलाते हैं और फिर बोलते हैं कि आप सिगरेट खोलिए और देखिए मेरा सिगरेट जल रहा है और लाइए आप इसे पीजिएगा मत, यानी नो स्मोकिंग, आप हमें दे दीजिए। तो यहाँ से वो खोलेगा और फिर सिगरेट निकालेगा। ओहो, फिर सिगरेट ये तो छोटा हो गया। अब इस सिगरेट को पकड़ करके वो बड़ा करने की कोशिश करेगा, उसे ऐसा लगेगा कि ये फोल्ड होने वाला सिगरेट है, तो ऐसी बात है ही नहीं। तो आइए इसका क्या ट्रिक है वो देखिए आप। इसमें जो सिगरेट डाले है वो इसी के अंदर है, वो इस की के मदद से निकलेगा। एक की भी आपको मिला होगा, तो इस की को यहाँ पर डालेंगे और फिर ये बाहर निकल जाएगा। बाहर निकल जाने के बाद आप क्या करते हैं कि इस सिगरेट को इसके अंदर ये छोटा वाला को डाल देते हैं और डाल करके आप इसे रेडी करके रखते हैं अपने पॉकेट में, इस तरह से डाल करके रखते हैं या कागज़ में लपेट करके रखते हैं ताकि आप कभी भी इस मैजिक को दिखा सकें। तो यहाँ पर यह सेट हो गया हुआ है। आपको जब भी दिखाना है तो आपको एक माचिस लेना है, आप इसे इसमें डालिए, सभी को दिखा करके ऐसा किसी को महसूस ना हो कि आप क्या किए हैं कि सिगरेट को अपने इस शर्ट में डाल लिए हैं या अपने कोट में डाल लिए हैं। और फिर आप इसे यहाँ पर बंद करके देंगे और बंद करके देने के बाद ऑडियंस को आप बोलेंगे कि यहाँ पर हम माचिस जला रहे हैं और यह सिगरेट जल जाएगा। और फिर सिगरेट माचिस जलाने के बाद आप उसे निकालने के लिए बोलेंगे, वो सिगरेट निकालेगा, लेकिन यहाँ पर यह जला हुआ निकलेगा, यानी कि ये छोटा सा बन जाएगा। दोस्तों यहाँ पर बोर्ड पजल है। बोर्ड पजल में होता क्या है कि दो बॉल रहता है, एक बॉल को इधर लाना है, एक बॉल को उधर लाना है। आप इस बॉल को आसानी से ले आएंगे, लेकिन ऐसा ऑडियंस नहीं कर पाएगा। एक बॉल को जब इधर ला करके इधर वो ले जाना चाहेगा तो इस किनारे का बॉल गिर जाएगा। लेकिन आपको जब भी बताना होगा कि इसे किस तरह से किया जाता है तो उसे लगेगा कि हम बेवकूफ़ बन गए, यानी कि हमें तो कुछ आता ही नहीं है, ऐसा आप उसे महसूस करवा दीजिएगा। तो इस बोर्ड को पकड़ना है और यहाँ पर हल्का सा नचा देना है, यहाँ पर फोर्स लगेगा और दोनों दो तरफ हो जाएगा। यहाँ से पकड़ करके और इसे इस तरह से नचा देना है। आप देख लीजिए एक इधर बॉल आ गया, एक इधर बॉल आ गया। तो यानी जब इसे नचाते हैं तो दोनों दो किनारा भागता है, इस बीच वाले खंड में दोनों को दो तरफ रख करके तब नचाते हैं और चला जाता है। दोस्तों बोर्ड पजल आपको तब दिखाना है जब आपको कोई भी शो करते वक्त कोई भी ऐसा आदमी मिल जाए जो आपको बार-बार बोले कि आप कैसे कर रहे हैं, तो इसलिए आप उसे बुला करके और आप उसे यह क्यूज देंगे और बोलेंगे कि आप ऐसा कीजिए कि इसमें एक बॉल लाइए और इधर एक बॉल लाइए। ऐसा देने के बाद वह ऐसा कर नहीं पाएगा, लेकिन आप उसे लेंगे कि लाइए इधर और हम करके आपको दिखाते हैं। अगर सभी लोग को आप बोल करके यह करेंगे तो और बेटर है कि सभी दर्शक को अगर यह पसंद आएगा ट्रिक तो आप ताली जरूर बजाइएगा। आप इसे पकड़ करके और यहाँ पर नचाएंगे और यह एक दूसरे के किनारे हो जाएगा और सामने वाला जो भी आपको बार-बार डिस्टर्ब कर रहा होगा व्यक्ति वो शर्मा जाएगा और बार-बार वो डिस्टर्ब भी नहीं आपको करेगा, क्योंकि आप ऐसा करके आप उसे शर्मिंदा जरूर कर दीजिएगा कि देखिए इतना छोटा सा ट्रिक था और आप इसे नहीं कर पाए। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका कोशिश करने के लिए। ऐसा करके आप उसे सम्मान भी कर सकते हैं। अपने शो में किसी को भी ऐसा महसूस मत होने दीजिएगा कि आप उसे इंसल्ट कर रहे हैं। यानी जब आपको लगे कि सभी को इंटरटेन भी हो गया है और सामने वाले को थोड़ा सा बेशर्मी जैसी महसूस हो रही है तो आप उसे सम्मान वाली बातें बोल करके आप मना लीजिएगा। दोस्तों ये है स्प्रिंग पजल, और स्प्रिंग पजल या कोई भी पजल हो हम तब दिखाया करते हैं जब हमें कोई वैसा व्यक्ति मिलता है जो हमें बार-बार डिस्टर्ब कर रहा हो। तो आप भी इसे तब भी इस्तेमाल कीजिएगा जब आपको कोई डिस्टर्ब करेगा, यानी ये आपका ब्रह्मास्त्र है मैजिक का। तो ये बोर्ड पजल और स्प्रिंग पजल और भी कई तरह के पजल आते हैं। तो यह जो स्प्रिंग है बहुत ही हार्ड है, तो यहाँ से आप जब भी दीजिएगा निकालने के लिए तो वो क्या, क्या करेगा कि यहाँ से इसे नचाएगा और यहाँ पर ला करके अटक जाएगा कि ओहो ये तो बाहर ही नहीं हो रहा है, फिर यहाँ आएगा और यहाँ पर अटक जाएगा। तो आपको जब भी इसे निकालना है तो क्या करना है कि इसे बिल्कुल सेंटर में लेकर के चले आएंगे, क्योंकि यह स्प्रिंग इतना हार्ड है कि साइड में कहीं भी यह आपको मुड़ने वाला नहीं है, ऐसा ही घूमेगा नहीं, ठीक है। तो इसलिए आपको इसे सेंटर में लेकर के आना है। यहाँ पर सेंटर में लेकर के आए और यहाँ से इसे हल्का सा घुमाना है। आपको बार-बार प्रैक्टिस करने से ये आप इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसे ऐसे आपको घुमा देना है, इसे यहाँ से घूम गया और ये अब निकल सकता है। तो इसका आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो आप इजीली इसे घुमा सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये लॉक हो गया है, अब इसे कोई बाहर नहीं निकाल पाएगा। इस तरह से आप इसमें डबल लॉक भी लगा सकते हैं। तो यही इसका ट्रिक होता है। नेक्स्ट पजल है जिसका नाम है नेल पजल। इसमें होता क्या है कि आप ऑडियंस को बोलते हैं कि यहाँ पर जो भी इसमें कील है एक दूसरे कील को आप बाहर कर दीजिए और वह इसे बाहर करने की कोशिश करता है। जब बाहर नहीं होता है तो इसे तोड़ने की भी वो कोशिश करता है, लेकिन ये टूट नहीं पाता है। तो इसे निकलता कैसे है, ये कैसे आप निकाल पाइएगा वो देखिए। आपको क्या करना है कि सभी ऑडियंस जो भी रहेगा वो इस तरफ से पकड़ेगा, यानी जो इसका ऊपर वाला पार्ट होता है उसे पकड़ेगा, लेकिन ऐसा आपको नहीं करना है। ये ऊपर वाले पार्ट को पकड़ करके नहीं निकल पाएगा, इसलिए आप पीछे वाले पार्ट को ऐसे पकड़ेंगे और यहाँ से लेकर के यहाँ पर आपको घुमाना है, यहाँ से क्रॉस लगाना है, यहाँ इसे पकड़े ऐसे और यहाँ से इसे क्रॉस लगा करके और इसके एक दूसरे में से निकाल दीजिएगा। दोस्तों यह जो ट्रिक है ये कार्ड ट्रिक है, इसका नाम है सबंगली डेक। तो इसमें आपको क्या करना है कि कट लगाना है। कट लगाने के बाद इसे आप अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद कहीं से भी आप ऑडियंस को बोलते हैं कि यहाँ पर आप उंगली रखिए, मान लीजिए कि ऑडियंस यहाँ पर उंगली रखा तो आपको ये कार्ड दिखा देना है, यह है कालापन का नहला। तो आप इसे यहाँ पर डाल करके और ये यहाँ डालते हैं और यहाँ पर एक थप्पक यानी थपकी लगाते हैं, कस करके यहाँ बजाते हैं और ऊपर आ जाता है ये कालापन का नहला। और इससे पहले आप ऐसा भी दिखा सकते हैं कि देख लीजिए यहाँ पर सभी कार्ड सभी कलर का है, इधर से भी आप दिखा देते हैं कि सभी कार्ड सभी कलर का है। इसके बाद आप मिक्स मिक्स करते हैं या कई तरह से आप इसे दिखा सकते हैं। तो इसका क्या रहस्य है वो देखिए। इसमें होता यह है कि इसमें जो भी कार्ड है, तिग्गी है, नहला है, तो इसमें सेटिंग किया हुआ है। आपको जो कार्ड मिला होगा वो हो सकता है कि सेट न हो, इसलिए आपको सबसे पहले निकाल लेना है और सेट कर लेना है। एक तरफ जो कार्ड उसमें मिला होगा नहला के जगह पर आपको कोई और कार्ड मिला होगा, जैसे गुलाम हो गया, बादशाह हो गया, इक्का हो गया, तो आपको इस तरह का भी उसमें जिमिक किया हुआ मिल सकता है। तो यहाँ पर सभी को अलग-अलग कर देंगे। इधर मेरा केवल कालापन का नहला निकलेगा और इधर डिफरेंट डिफरेंट कार्ड आएगा, यानी इसमें 26 कार्ड जो है वो कालापन का नहला है और इधर 26 कार्ड डिफरेंट है। तो यहाँ से इसे हम बाहर कर देते हैं और सभी को एक तरफ कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इस तरह से ये जो कालापन का नहला है वो इधर हो गया है और बाकी डिफरेंट कार्ड इधर हो गया है। आपको क्या करना है कि सबसे पहले कालापन के नहला को यहाँ पर डालना है और इसके बाद दूसरे पत्ती को डालना है, फिर कालापन के नहला को डालना है, फिर दूसरे पत्ती को डालना है। इस तरह से आपको मिक्स करते जाना है। एक नहला होगा और बाकी डिफरेंट, फिर एक नौ वाला कार्ड होगा, फिर बाकी दूसरा, इस तरह से आपको सेट करना है। तो इस तरह से यहाँ पर हम सेट कर दिए हैं एक नहला कालापन का और एक दूसरा, इस तरह से सारा सेटिंग हो गया है। तो इसमें होता क्या है कि आप जब भी इसे कट मारते हैं तो यहाँ पर जब भी कट लगेगा तो यहाँ पर जो ऊपर वाला कार्ड होगा वो कालापन का नहला ही आएगा। क्यों? क्योंकि ये जो कालापन का नहला है ये थोड़ा सा छोटा कर दिया गया है बाकी कार्ड के तुलना में। यानी यहाँ पर आप देखिए इसका अंतर क्या है कि थोड़ा सा कैंची से इसे काट दिया गया है ताकि जब भी आप कार्ड को उठाते हैं तो यह कार्ड नीचे रह जाता है। यहाँ से जब भी यहाँ पर ये डालें और जब भी आप उठाएंगे तो ये जो बड़ा वाला कार्ड है ये आपके हाथ में चलाएगा और छोटा वाला कार्ड यहाँ पर फिर से नीचे रह जाएगा। यहाँ जो है नौका। तो कभी भी आप जब उठाते हैं या मिक्स करते हैं, जैसे कि यहाँ से मिक्स कर दिए, फिर भी उतना पर से ही कट हो गया है जितना पर से आप कट करना चाहते थे। तो दोस्तों देखिए इसमें हम सबसे पहले दिखा देते हैं कि यहाँ पर देखिए सभी डिफरेंट कार्ड है, कोई ऐसा नहीं कि सेम है, दोनों तरफ से दिखा देते हैं और ऑडियंस को बोलेंगे कि आप कहीं पर भी उंगली रखिए। मान लीजिए कि ऑडियंस यहाँ पर उंगली रखा तो इस कार्ड को दिखा देंगे, कालापन का नहला निकलेगा। अब इसे यहाँ पर डालेंगे और इसे ऐसे मारेंगे और फिर यहाँ पर पलट करके दिखाएंगे कि कालापन का नहला नीचे से ऊपर आ गया है। दोस्तों इस तरह से एक और खेल दिखाया जाता है जिसमें कि आप दिखाते हैं कि सभी कार्ड डिफरेंट है और फिर इसमें आप मैजिक करते हैं और मैजिक करने के बाद यहाँ पर सभी कार्ड एक ही कलर का हो जाता है। तो इसका खेल इस तरह से होता है कि आप जब भी दिखाते हैं कि ये कार्ड सभी डिफरेंट है तो आपको ऐसे होल्ड करना है और फिर दिखाना है कि यहाँ पर सभी कार्ड डिफरेंट हैं और फिर इसे यहाँ पर पकड़ करके आप पहले ऐसे दिखाना है और सेकेंड टाइम ऐसे, और फिर इसे यहाँ से ऐसे खोलना है और इस तरह से छोड़िएगा तो यहाँ पर सभी कार्ड जो है एक जैसा ही दिखेगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम दिखाते हैं कि ये चश्मा बिल्कुल नॉर्मल है और चश्मा को यहाँ पर डालते हैं अपने आँख से निकाल करके और फिर यहाँ पर हम अपनी हाथ का पावर का इस्तेमाल करते हैं और यहाँ से चश्मा खड़ा हो जाता है, यानी हिल करके अपने जगह से ये खड़ा हो जाता है। तो इसका क्या रहस्य वो देखिए। इसके लिए आपको चाहिए होता है एक इनविजिबल लूप जो कि बहुत ही बारीकी होता है, पतला सा होता है और रात के समय हो या दिन के समय हो आप आसानी से इसे स्टेज पे दिखा सकते हैं, या आप स्ट्रीट मैजिशियन हैं तो आप रोड साइड में इसे आसानी से आप दिखा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि एक धागा अपने हाथ में यहाँ पर लगा लेना है। यहाँ पर आप देखिए कि एक धागा हम लगाए हुए हैं, तो इस धागा को आपको इससे निकाल करके और रखना है और जिस समय आप अपने आँख से इस तरह से यहाँ से पहने हुए हैं और पहनने के बाद यहाँ पर कुछ हम बात करेंगे और बोलेंगे कि देखिए यहाँ हम अपना हाथ के पावर से आपको चश्मा हिला करके दिखाएंगे। उसी समय बातों ही बातों में यहाँ पर क्या करते हैं कि इसे फंसा लेते हैं, यहाँ से इसे फंसा लेंगे और फंसाने के बाद यहाँ पर एक्ट करेंगे कि इस चश्मा को हम हिला रहे हैं और ये एक रबर जैसा है और इसे अब यहाँ पर ये थोड़ा टाइट हो गया, अब यह चश्मा को खड़ा कर दिया। तो यह रबर के माध्यम से होता है। तो इस थ्रेड को आप खेल दिखाने के बाद तोड़ करके मत फेंक दीजिएगा, आप इसे इसमें पहने हुए रहिएगा और आप इसे बाद में आसानी से यहाँ पर इसी में ला करके और फिर फिट कर दीजिएगा ताकि आपको ये सेकेंड खेल में काम आ सके। दोस्तों यह खेल है चैन और रिंग का, यह भी बहुत बेहतरीन खेल है। इसमें आप दिखाते हैं एक रिंग और ऑडियंस को आप देते हैं कि इस रिंग को आप चेक कर लीजिए, यहाँ पर कोई टूटा हुआ तो नहीं है, आप इसे अच्छी तरह से चेक करने के लिए दे दीजिएगा। इसके बाद उसे यहाँ पर डालने के लिए बोलिएगा और छोड़ने के लिए, ऐसा वो करेगा और नीचे चला जाएगा। लेकिन आप जब भी इसे दिखाते हैं, जब भी आप ऐसा कीजिएगा तो यह नीचे नहीं जाएगा, बल्कि यह इसमें आपको आकर के अटक जाएगा। तो इस एक्ट को आप किस तरह से कर सकते हैं वह आप देखिए। देखिए ये जो रिंग है और ये चैन है, आपको दो उंगली या तीन उंगली से पकड़ लेना है इस तरह से। और इसके बाद यह जो रिंग है इसे दो तरह से किया जाता है। एक जो है इस दोनों उंगली के पास रख करके किया जाता है, तो ये थोड़ा सा आपके लिए कठिन हो सकता है, थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है कि यहाँ पर पहले बार में ये नहीं होगा, ये बार बार आपसे नीचे गिर जाएगा। तो देखिए इसका पोजीशन देख लीजिए, इसको यहाँ पर रखेंगे और इसे हल्का सा उठा देंगे, उठा करके यहाँ पर होल्ड कर देंगे और होल्ड करने के बाद यहाँ पर हम रिंग को लाएंगे और फिर यहाँ से इसे हम छोड़ देंगे और यह इसमें आकर के फंस जाएगा आसानी से। तो आप इसे प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस कर लेने के बाद जब आप परफेक्ट इसे अच्छे तरह से कर पा रहे हैं तब आप इसे दिखाइएगा, बहुत ही बेहतरीन मैजिक है। तो देखिए यह है माउथ क्वाइल, यानी कि कागज़ खा करके आप मुंह के अंदर से कागज़ निकालते हैं, वो ट्रिक है। तो यहाँ पर आपको जब आप इसे बाहर निकालिएगा तो इस साइड एक सेलो टेप लगा हुआ मिलेगा और इस साइड एक सेलो टेप लगा हुआ मिलेगा। तो आपको क्या करना है कि टेप को यहाँ से काट देना है और फिर इस साइड आकर के आपको इस साइड का भी टेप काट देना है। तो यहाँ से इसे हम काट दिए। अब काट देने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से बीच में उंगली देना है हल्का सा और इसमें से कुछ पेपर को हम बाहर निकाल लेंगे। यहाँ से आपको कुछ पेपर इस तरह से बाहर निकाल लेना है। यहाँ देखिए कुछ हम बाहर निकाल लिए और बाहर निकाल करके थोड़ा सा यहाँ पर तोड़ करके रख लेना है, यानी फाड़ करके रख लेना है। यहाँ पर फाड़ करके आप रख लिए और फाड़ करके रख लेने के बाद आपको निकाल करके रख लेना है इसमें से, ताकि आप आसानी से अपने जब मुंह के अंदर इस कागज़ को आप डालिएगा तो यही कागज़ बाहर आता है, यही से आप पकड़ करके निकालेंगे। तो आपको इतना ध्यान रखना है कि यह वही कागज़ है जो मेरे जिमिक माउथ कॉयल के अंदर से आया है और इस कागज़ को ऊपर रख देना है और इसको भी ऊपर रख देना है और इस तरह से होल्ड करना है ताकि इधर से देखने में लगे कि आप हाथ में कागज़ ही पकड़े हुए हैं। और खाते खाते आप ऐसा मत कीजिएगा कि इसी के अंदर को तोड़ करके खा जाइएगा, आपको ये गलती नहीं करना है। यहाँ इस तरह से पकड़ना है और आप पहले फर्स्ट वाला खाइएगा, फिर सेकेंड वाला, और फिर इसमें से कुछ और टुकड़ा रहेगा तो भी अच्छा है। आप इसे सीधा अपने मुंह के अंदर लेकर के यहाँ से इसे उठाइएगा। मान लीजिए कि देखिए यहाँ से लिए हम और इसे खा लिया, खा लिया। अब आपको सेकेंड टाइम में इसे पूरा लेकर के अपने मुंह के अंदर डाल देना है और फिर तो इस तरह से आप जो है इसको पूरा यहाँ से जो खींचिएगा तो यह जो है आपके मुंह के अंदर से ना बल्कि यहाँ से निकलते जाता है, यहाँ से यह निकलते हुए जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट आइटम है ब्लूमिंग ब्लूसुम, यानी कि राम लखन। राम लखन फूल का जादू कुछ इस तरह से होता है कि मैजिशियन इसे लेता है और यहाँ पर जो खूबसूरत फूल है इसे अपने हाथों से यहाँ से तोड़ देता है और तोड़ देने के बाद फिर खा लेता है। वो खा लेने के बाद फिर यहाँ पर मुंह के अंदर लाता है या पेट के पास ले जाता है और फिर इसे लेकर के चलाता है। तो इसमें होता क्या है कि यहाँ पर एक स्विच लगा हुआ है, इस स्विच को नीचे करेंगे तो ये फूल नीचे चला आता है और इस स्विच को ऊपर करेंगे तो ये फूल ऊपर चला जाता है, यानी सारा खेल इस स्विच का होता है। दोस्तों अब जो ट्रिक है वो है हाथ लाल करने वाला, यानी चूना रगड़ कर हाथ लाल करने वाला। तो आपको क्या करना है कि इस तरह का आपको डब्बा मिला होगा फिल्म पाउडर का, आपको यहाँ पर हल्का सा गिरा लेना है। यहाँ देखिए थोड़ा सा यहाँ पर हम डाल लिए, बिल्कुल थोड़ा सा। आपको यह जो है बहुत बार चलेगा। आप इसे अब बंद कर दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है पूरा खोलना। अब ये जितना भी है, जैसे कि पाउडर लगाते हैं आप तो, तो थोड़ा ज़्यादा लगाते होंगे तो कोई बात नहीं, उतना आपको नहीं लगाना है, पाउडर से भी कम लगाना है। तो यहाँ पर इसे हम ऐसे मिक्स कर दिए, ओके। अब यह मेरे हाथ में ये सेट हो चुका है। अब जहाँ भी हमें मैजिक दिखाना है सिर्फ अब उसका हमें हाथ देखना है। तो यहाँ पर आ जाइए चंदन, आइए मनीष जी आप आइए।
जाइए।
तो यहाँ पर हम बोलेंगे इधर तुम चले आओ चंदन। तो यहाँ पर इस साइड मनीष जी है, आप किसी का भी भविष्यवाणी करिएगा तो दोनों तरफ आपका कोई ना कोई होगा। तो देखिए इनका हाथ हमको देखना है, तो ये यहाँ पर किसी भी बहाने आपको हाथ में केवल टच कर देना है।
और आगे।
आप जहाँ टच कर दिए आपका ये जो पाउडर है ये इसके हाथ में भी जो भी सामने रहेगा उसके हाथ में जा कर के वो सेट हो जाएगा। तो यहाँ पर कोई ना कोई बहाने आपको ये लगाना है। अब इसके बाद सिंपली इनको भी कहना है कि दिखाइए आप अपना हाथ, ये भी अपना हाथ दिखाएंगे। अब हमको क्या कहना है कि यहाँ से थोड़ा सा चूना इनको बोलेंगे कि उठा करके आप यहाँ पर घसीए। अब ये थोड़ा सा यहाँ पर चूना घसेंगे और ये देखिए यहाँ पर खूबसूरत पिंक कलर यहाँ से निकल रहा है, यानी यह जो रंग है बदल रहा है इसका। अब यहाँ पर मेरे बगल में चंदन है, इसको बोलेंगे कि यहाँ से थोड़ा सा उठाओ और इस पर लगाओ।
तो इधर जो है इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हम इधर इनसे हम इनके हाथ पर कोई टच ही नहीं किए हैं, यानी यहाँ पर इनका हाथ हम यहाँ से पकड़े हैं और यहाँ पर कोई टच नहीं किए तो यहाँ पर चूना वही रहेगा। आपको किसी भी नॉर्मल व्यक्ति से चूना लेना है और चूना वही रहेगा, चूना इधर कोई कलर नहीं बदलेगा, लेकिन यहाँ पर जिसका भी हम भविष्यवाणी करेंगे, जो भी मेरे साथ रहेंगे, उसका खूबसूरत कलर निकल कर चला आएगा। दोस्तों आपको एक आइटम मिला होगा जिसमें कि इस तरह का दो डब्बा होगा और इस तरह का दो डब्बा होगा। तो ये है ग्लिसरीन और एक होगा पोटेशियम परमैंगनेट, उसमें लिखा होगा। तो इस मैजिक को आग लगाने वाले मैजिक का जो भी आपको एक्ट करना होगा उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसे कि आपको अगर पेपर में आग लगाना है तो आपको क्या करना है कि पेपर में किसी कोने पर आपको यह डाल लेना होगा पोटेशियम परमैंगनेट। मान लीजिए कि ये पेपर है, तो इस पेपर में जब भी आग हमको लगाना है तो क्या करें कि यहाँ पर जो एक कोना है तो इस पेपर को यहाँ पर एक अच्छा हम पेपर ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए, अगर पेपर में हमें आग लगाना है तो इस पेपर को लेंगे हम और पेपर के एक कोने पर यानी यहाँ पर हम डाल देंगे इस पाउडर को जो पोटेशियम परमैंगनेट है, और इस कोना पर आ जाएगा। इस कोना पर आने के बाद हमें अब क्या करना है कि इसे ऐसे फोल्ड कर देंगे। फोल्ड कर देने के बाद यहाँ पर इसे इस तरह से फोल्ड करके और यहाँ पर झूठ मूठ का एक्ट करना है कि आप इसे ऐसे मोड़ दे रहे हैं और यहाँ पर पोटेशियम परमैंगनेट रहेगा। हल्का सा यहाँ पर फाड़ दीजिए कागज़ को या किसी तरह से यहाँ पर हल्का सा होल कर देंगे ताकि यह जो ग्लिसरीन है उसके अंदर जा सके और रिएक्ट होकर के पेपर में आग लग सके। तो दोस्तों ये देख लीजिए कि यह किस तरह से एक दूसरे से रिएक्ट करता है। तो यह है ग्लिसरीन और यहाँ से हम कुछ डालेंगे बूंद इसके ऊपर। यहाँ देखिए ये डाल दिए और कुछ बूंद यहाँ पर डाले हैं हम और देखिए यहाँ से अब यह एक दूसरे में रिएक्ट कर जाएगा। देखिए वाह, तो यहाँ से यह जो है आग लग जाएगा और यह जलने लगेगा। तो आपको थोड़ा बहुत भी इस्तेमाल कर सकते हैं पोटेशियम परमैंगनेट, थोड़ा सा ग्लिसरीन, इतना काफ़ी है आग लगाने के लिए पेपर में। दोस्तों कभी भी अगर आपको डायरेक्टली अगर आग लगाना है किसी राख में तो आपको यह पोटेशियम परमैंगनेट लेकर के आप ऐसा कह सकते हैं कि यह हमने थोड़ा सा राख लिया है और राख डाल करके फिर उसमें पानी डालिएगा और पानी के रूप में आप लीजिए ग्लिसरीन को थोड़ा सा आप किसी प्लेट में डाल करके और वहाँ से आप इस पर जैसे ही छींटेंगे तो फिर उसमें आग लग जाएगा। दोस्तों पोटेशियम परमैंगनेट से आप एक और खेल कर सकते हैं। आप क्या करेंगे, पोटेशियम परमैंगनेट थोड़ा सा लेकर के इस ग्लास में रख दीजिएगा, कोई भी शीशे का ग्लास होना चाहिए, और इसके बाद आप उसे बाहर कर दीजिएगा।
यहाँ पर आपको बाहर कर देना है, इसमें कुछ रहेगा नहीं। तो इस तरह से आपको जिस समय प्रोग्राम करना है उस समय भी आप इसे ऐसे पीट पीट करके इसे बाहर कर दीजिए। तो यहाँ पर आप दिखा सकते हैं कि इसके अंदर कुछ है, कुछ नहीं है, ऐसे भी दिखाई दे रहा है कुछ है नहीं। आप एक दो बार और इसे बाहर कर दीजिए। इसके बाद आपका यह ट्रिक तैयार है। जब भी आप इसमें पानी डालिएगा, पानी का रंग ऑटोमेटिक चेंज होगा। यहाँ पर देखिए, इस तरह से आप जब भी इसमें पानी डालिएगा उसका कलर यह चेंज हो जाएगा। और दोस्तों फिर आपको पास जो पोटेशियम परमैंगनेट बचेगा इसे आप वापस से फिर उस डब्बे में भी आप डाल सकते हैं, यानी थोड़ा-थोड़ा करके आपको यह बहुत बढ़िया चल जाएगा।